अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. This is Hina Asif. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अनदर ब्यूटीफुल सा glitter eye makeup लुक बहुत ही सिंपल मेथड के साथ मैंने इस वीडियो के अंदर step by step आप लोगों को सिखाया है। कौन सी प्रोडक्ट किस तरीके से लगाई है, ये शिमर जो इतना प्यारा सा आप लोगों को नज़र आ रहा है कौन सी ब्रांड का है, तमाम प्रोडक्ट मैंने वीडियो में दिखाई है। वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल स्किप नहीं करना है। चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को अभी के अभी लाइक एंड शेयर करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। eye makeup करने से पहले जो सबसे पहला स्टेप होता है वो होता है आईब्रोज़ को फिल करना। आईब्रोज़ को फिल करने के लिए मैं यहाँ पे एनेस्थीसिया का ब्रो पॉमेट यूज़ कर रही हूँ। अगर आप लोग बिगनर्स हो, आप लोग के पास अभी कोई ब्रो पॉमेट वगैरह नहीं है तो आई शेडो पैलेट के अंदर से डार्क चॉकलेट ब्राउन कलर का आई शेडो लेना है आपको और उसके साथ अपने आईब्रोज़ को फिल करना है और स्पूली की मदद से उसको ब्लेंड कर लेना है। आज का eye makeup के अंदर जो मैं आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ वो ब्लेस बाई हादिया का है। आउटर पे मैंने टेप लगा लिया है क्योंकि मुझे अपना आउटर बहुत नीट एंड क्लीन और ख़ूबसूरत सा चाहिए। एक छोटू से ब्रश के साथ मैंने ब्लैक कलर का आई शेडो लिया है। इसको लाइनर की तरह मैं अप्लाई करूँगी। जिस तरीके से हम लाइनर का विंग बनाते हैं आउटर से, बिल्कुल इस तरीके से मैंने उस ब्लैक आई शेडो को लगा लिया है और उसके साथ जो डार्क ब्राउन कलर होता है ना उसके साथ मैं इस ब्लैक के एजेस को अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। ब्लेंडिंग आप लोगों को बहुत अच्छी करनी है ताकि हमारा जो है एक स्मज लाइनर सा लुक नज़र आए आउटर से। जब मैं टेप हटाऊंगी ना तो आप देखिएगा कि आउटर कितना खूबसूरत लगेगा। थोड़ा सा डार्क शेड होता है ब्लैक, थोड़ा सा क्या बहुत ही डार्क होता है तो ब्लेंड करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इसके बाद मैंने लाइट ब्राउन कलर का आई शेडो लिया है, उसके साथ भी मैंने ब्लेंडिंग ब्रश के साथ उसकी बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है। तो आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि कितना अच्छा सा स्मूथ सा मेरा जो ब्लैक कलर था वो अच्छे से ब्लेंड हो गया है। अब सेम ब्लैक कलर मैंने लेके जो आइज़ का ऊपर का हिस्सा होता है उसके साथ साथ मैंने छोटी सी लाइन ड्रॉ कर ली है हाफ आईलिड तक। और इसके लिए भी मैंने बहुत छोटे साइज़ का ब्रश यूज़ किया। आपके जो टूल्स होते हैं वो बहुत अच्छे होने चाहिए और जिस एरिया में जिस टूल की ज़रूरत है हमें वो उसी के साथ काम करना होता है। तो यहाँ पे स्पेस कम था तो छोटा टूल हम मुझे चाहिए था, छोटा सा ब्रश, तो मैंने उसी के साथ काम किया और फिर मैंने ब्राउन शेड लेके उसकी भी एजिस को अच्छे से ब्लेंड कर लिया। ब्लेंडिंग के लिए मैं यहाँ पे ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ कर रही हूँ जोइवा का। अब मैं यहाँ पर जो बीच का एरिया है ना, मैं इसको कट नहीं करूँगी, बस इसको बीच में से नीट करूँगी। तो मेरे ब्रश के अंदर जो कंसीलर लगा हुआ था, मैंने और मज़ीद कंसीलर नहीं लिया है, उसी के साथ मेरा जो बीच का सेंटर का एरिया है मैं इसको अच्छे से नीट कर लूँगी ताकि मैं यहाँ पर लाइटर शेड अप्लाई करूँगी तो वो जो लाइटर शेड है वो बहुत अच्छे से अप्लाई हो सके, जो ब्राउन कलर लग गया है वो उस शेड के अंदर ना आए। तो मैंने यहाँ पे उस कंसीलर के साथ अपनी आईलिड को सेंटर से बिल्कुल क्लीन कर लिया है और इसको अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी, इसके भी एजेस जो आउटर से बन गए। अब मैं यहाँ पे ओपेरा का जो है शिमर लगाऊंगी, इसका जो नंबर है 102 है। बेसिकली ये हाइलाइटर है, इसको आप लोग एज अ हाइलाइटर भी यूज़ कर सकते हो। यही मैं लास्ट में इसको अपने चिक्स और नोज़ के ऊपर भी आपको लगा के दिखाऊंगी कि इसकी पिगमेंट कितनी अच्छी है। अभी मैं इसको आईलिड के ऊपर यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा सा करके मैंने ब्रश के अंदर लेके इसको जो मेरे सेंटर का एरिया था वहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया है। और ये जो है ना डबल टोन शेड है, वाइट का है तो वाइट के साथ साथ इसके अंदर से पर्पल और पिंक कलर का जो शेड होता है वो नज़र आता है।
अब मैं यहाँ पे सुपर ब्राउन इनका जो सिल्वर आई शेडो है ओपेरा कॉस्मेटिक्स का, उससे मैंने अपनी ब्रोबोन को हाईलाइट किया है। बहुत ही पिगमेंटेड है, बहुत ही थोड़ी सी क्वांटिटी लगती है और ये ऐसा पॉपअप होके आता है ना, तो इस यहाँ पर मैंने टेडक पे भी वही लगा लिया है और अपनी ब्रोबोन पे भी उसी को अप्लाई कर लिया है। अब यहाँ पर टेडक को मैंने अच्छे से हाईलाइट कर लिया है। इसके बाद जो ब्राउन कलर मैंने लगाया था अपनी आईलिड पर, उसी के साथ मैं अपने लोअर लैश लाइन का भी makeup करूँगी। और यहाँ पर जब मैंने टेप हटा लिया तो आप देखें इसका आउटर कितना खूबसूरत लग रहा है। बस यही खूबसूरत आउटर बनाने के लिए मैंने टेप लगाया था। यहाँ पे मैंने ब्राउन कलर लगा लिया है अपने लोअर लैश लाइन पे, बहुत ज़्यादा फैलाना नहीं है, बिल्कुल बारीक सी मैंने एक लाइन ड्रॉ करी है। और फिर ब्राउन के साथ ही मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी ताकि ये भी एक स्मूथ सा नज़र आए और हमारा जो eye makeup है वो बहुत ज़्यादा हार्श नज़र ना आए। तो इसको मैंने ब्राउन के साथ अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। ब्लेंड होने के बाद आप देखें मेरे लोअर लैश लाइन का भी जो लुक है वो कितना प्यारा लग रहा है, सॉफ्ट सा। तो आपको makeup के हर स्टेप में ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करनी है, कोई भी स्टेप आपका विदाउट ब्लेंडिंग नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने लोअर लैश लाइन को भी अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और ब्लेंड करने के बाद अब मैं यहाँ पर मिस रोज़ की जो न्यूड पेंसिल है वो मैं अपने लोअर लैश लाइन के अंदर अप्लाई कर रही हूँ। अब यहाँ पे मैंने ओपेरा कॉस्मेटिक्स का रेड कलर का इनका ग्लिटर है, वाइट रेड कलर का, वो मैंने पहले थोड़ा सा ग्लिटर ग्लू अप्लाई किया है, उसके बाद मैं इसको अपने आईलिड के ऊपर लगा रही हूँ। तो आप इसकी पिगमेंट देखें कितना खूबसूरत लग रहा है। ये वाइट है और इसके अंदर से रेड और पिंक कलर का शेड निकल कर आता है। ये लगने के बाद बहुत खूबसूरत लगता है और जैसे जैसे आप अपने फेस को मूव करेंगे ना तो इसका कलर भी चेंज होता रहता है। ओपेरा कॉस्मेटिक्स की ग्लिटर जो अभी इन्होंने न्यू लॉन्च की है बहुत खूबसूरत है और पिंक, पर्पल, ब्लू ये इस इन शेड के अंदर आपको मिल जाएंगे। ओपेरा कॉस्मेटिक्स का इनका पेज है इंस्टाग्राम पे, आप वहाँ पे जाके ऑर्डर कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे मस्कारे की एप्लीकेशन कर रही हूँ। अच्छे से मस्कारा अप्लाई करना है upper and lower lash line के ऊपर और मस्कारा अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ पर फेक आई लैशेज़ अप्लाई कर लेती हूँ और आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने आई लैशेज़ अप्लाई कर ली हैं। आप आई लैशेज़ अप्लाई करने के बाद eye makeup लुक देखें आप कितना प्यारा लग रहा है। यहाँ पे मैबलिन का मैं ब्लश ऑन यूज़ कर रही हूँ, पीच पिंक कलर दोनों को मिक्स करके मैंने अपने फेस के ऊपर अप्लाई करा और ये वाला हाईलाइटर है जो मैंने आईलिड के ऊपर लगाया है। लगने के बाद आपको नज़र आ रहा होगा मेरे चिक के ऊपर कितना खूबसूरत लग रहा है, नोज़ के ऊपर, और यही मैंने आईलिड के ऊपर अप्लाई करा है। और यही मेरे makeup का finish final look. Complete picture देखने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। I hope मेरी आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।